जिन्दगी में हम सबको किसी न किसी तकलीफ का सामना करना ही पड़ता है। कुछ के हल हम जल्दी ढून लेते हैं और कुछ समय लेकर। लेकिन सोचिए अगर हमारा स्थित्व ही हमारी समस्य कारण बन जाए तो क्या हो। ऐसा ही होता है हमारी देश की कुछ जातियों के साथ। उनको सरकार की तरफ से रिजर्वेशन तो मिलता है। लेकिन समाज से इज़त नहीं। आज हम आपको एक ऐसे शक्स से मिलाएंगे जो अपना पूरा जीवन ऐसे ही वंचित बच्चों का भविश्य बनाने में लगा रहे हैं। आईए स्वागत करते हैं। अनुबाई बहुत-बहुत स्वागत है FI Storytellers पे। थैंक यू, थैंक यू दरपन। पहला मेरा जो सवाल है आपसे, आपको मैं एक अंबेटकराइट की रूप में जानता हूँ, आपको एक एडुकेटर की रूप में जानता हूँ, आपको एक सोशल वर्कर की रूप में जानता हूँ, एक फिल्मेकर की रूप में भी जानता हूँ, आपकी पहचान, आपके मेरे पहचान मेरे लिए अमबिटकराइट के रूप में है मुझे लगता है कि मेरे जितने भी बागी सारे काम है वो उसी से निकले हैं और मेरे लिए जब मैं student life में ambidkarism से मैं जब exposed हुआ जब मुझे ambidkarism के बारे में पताचला तो उसी से निकले हैं नहीं तो मैं एक बहुती नॉर्मल स्टुडेंट लाइव जी रहा था, जो सिफ एक नॉर्मल जो टिपिकल मिडिल क्लास की इंजिनियर बनना है और फैमिली रखनी है, कार खरीबनी है वही था, लेकिन जब एक बार अम्बेटकरिजम से परचे हुआ तो फिर ये सारी चीजे वही से निकली है दूसरा सवाल आएगा अभी आपने बच्पन का जिक्र किया थोड़ा सबने बच्पन के बारें बताइए तो जैसे यह जो अम्बेटकर राइट्स आपके खायलात है यह जो सोच है यह कहां से आई क्या यह स्कूल से आई दोस्तों से आई परिवार से अधर परदेश के एक छोटे से शहर लखीमपुर किरी का हूं और सेंटरल यूपी में आता है लखनों के पास है नेपाल बर्डर पर तो मैं उस छोटे से शहर का हूं और मेरे पिता जी वकील थे और शहर में पला बड़ा और गाउं से उतना नाता नहीं था मेरा तो चुक कि बाद में मुझे पता चला गाउं में होता है या दूसरी जगह होता है उतना नहीं जहला था मैंने लेकिन कास्ट हमेशा से प्रिजेंट रहा है लाइफ में तो वो बचपन से ही कास्ट रहा है घद में बाते होती थी पडोस में बाते होती थी तो कास्ट ऐसा नहीं है कि शेहर में होने के कारण कास्ट एपसेंट थी, लेकिन कास्ट का जो विबत्व रूप हम देखते हैं गाओं में वो नहीं जिला है मैंने, हलांकि हमारे मोहले में जहां पे मैं रहता था, वहां पे सारी जो सोशल, जो आपके नौर्म्स होते हैं, सोशल जो चंड़क्ट होता है वो फिख्ज था, किसके घर आप जा सकते हैं, किसके घर आप नहीं जा सकते हैं, किसके कौन से कौन से परिवार के लोग आपके घर में नहीं आएंगे, और आपके घर में नहीं आएंगे, या अगर आएंगे तो वो आपके घर में खाना नहीं खाएंगे, आपको शादी मे अगर बुलाएंगे तो आपके लिए अलग विवस्ता होगी, तो ये social norms बहुत ही normal लगते थे हमको. जैसे कि आपको मैं example दूँ, जैसे कि holy dhpavali जब मनाई जाती थी, तो हमारे आडोस-पर्डोस के लोग, हम बच्चे mix रहते थे. अईसा नहीं था कि बच्चों में कुछ प्रॉबलम थी, बच्चे mix रहते थे, लेकिन जब बच्चे उनके हां मेरे घर पे आते थे, तो उनके जो parents हैं, वो instruction देते थे कि इनके हां पानी नहीं पीना है, इनके हां घर का बना खाना नहीं खाना है, आपके घर में कोई आता है, होली दिपावली पे, और वो आपके घर का बनावा खाना नहीं खाएगा, लेकिन बजार की मिठाई अगर आती है, तो खा लेगा, आपके घर में पानी नहीं पिएगा, लेकिन अगर आप बाहर से कुछ ले के आ रहे हैं, तो यह चीज हमने देखी है और एक्सपीजेंस की है और वैसे ही फिर हमको सिखाया जाता था कि यह लोग अंटेशिबिल्टी करते हैं तो आपको भी इनके आना ही जाना है तो ऐसा कोई इंसिडेंट ऐसा कोई वाकिया आपको याद है जब पहली बार क्योंकि मैंने कुछ समय पहले बेजवारा विल्सन जी का इंटर्व्यू किया था उन्होंने बताया कि कास्ट कभी आप सीखते नहीं हूं आपको बताई जाती है कि आप कौन सी कास्ट के हो तो मैं पर्टिकॉलर इंसिडेंट बता सकता हूं जो मेरे लिए बहुत हुमिलियेटिंग था कि मेरे फादर वकील थे जैसे मैंने बताया तो उनके एक दोस्त थे और वो मुस्लिम थे वो भी वकील थे और उनके दो बेटे थे जिसमें से बड़ा बेटा मेरे साथ पढ़ता थ और छोटा बेटा जो था वो मेरे से एक साल जूनियर था तो अब उनके पैरेंट्स ने बता दिया होगा मेरे फादर के बारे मेरे फादर की कास्ट के बारे में तो वो बच्चा जो है वो जो मेरे से जूनियर था वो आकर स्कूल में सबको बता रहा है कि यह पर्टिकुलर तो उसमें कोई कास्ट का ऐसा कोई एजंडा नहीं था क्योंकि कोई स्कॉलरशिप नहीं थी कास्ट की तो ऐसा कुछ था नहीं सब को बराबर फीजव देना पड़ता था तो मैं कास्ट को वहाँ पर अपनी आडेंटिटी को छुपा कर रह सकता था तो लेकिन वो मतलब मैं अलग हूँ उन सबसे. आज आप एक अकेडमी चलाते हैं, इसका नाम नालंदा है. इसकी शुरुवात कैसे हुई, इसकी जो कहते हैं, सीड्स, वो कहां से आती हैं? देखें, यह सब हमारे स्टुडेंट लाइफ से हुआ कि मैंने बताया आपको कि स्कूल लेवल पर, अपने सिटी लेवल पर इतना मुझे खराब नहीं लगता था. मुझे यह बहुत acceptable लगता था कि हम सब अलग-अलग कास्ट के हैं, कोई हमारे हैं आता है, कोई नहीं आता है, कोई हमारे हां खाता है, नहीं खाता है, तो वो एक और हम भी उसके हाँ नहीं खाते हैं तो वो एक बराबरी वाला लगता था कि हाँ ठीक है यार तुम नहीं आ रहे हो तो हम भी नहीं आएंगे तो ऐसा कोई violence नहीं था हमारे खिलाफ या ऐसा कोई social ostracization नहीं था कि नहीं आप एकदम आप इस दुकान नहीं जा सकते तो जो कि गाओं में होता है तो मेरे लिए एक बहुत नार्मल था लेकिन जैसे जैसे हम बड़े हो रहे थे 9, 10, 11, 12 में जब हम आये तो reservation जो है वो एक बहुत बड़ा issue निकल के आया सामने क्योंकि reservation में क्या होता है कि आप जब 10, 11 में पहुंसते हैं तो सारे लोग बच्चे engineering, medical की तियारी शुरू करते हैं और तब जो है यह reservation को लेकर बाते शुरू होती है और होता क्या है कि हम लोग जो होते है schedule class, schedule track, उनको reservation के बारे में इतने emotionally वो react नहीं करते है लेकिन upper class जो है reservation को लेकर बहुत emotionally react करते है और उनके reservation को लेकर stereotype से वो बहुत entrenched है, बहुत अंदर तक है तो अगर आप छोटे बच्चे से भी पूछेंगे उनके कि reservation को लेकर तो वो तुरंट गाली देना शुरू हो जाएगा तो वो handle करना मेरे लिए 11-12 में बहुत मुश्किल हो रहा था क्योंकि बच्चे बात करते थे बच्चे टारगेट नहीं करते थे क्योंकि उनको पता है नहीं था कि कौन किस कास्ट का है वो सिव एक अंदाजा लगाते थे कि यह उनको प्राफमन होगा यह सिंह है तो यह ठाकूर होगा या कुछ अपकास्ट बच्चे का है कि अरवेरी वोकल बट कास्ट तो अगर कोई कायस्त है, कोई ब्रहमिन है कोई खत्री है, पंजाबी है, रोड़ा है तो उनको प्राब़म नहीं है कास्ट को डिस्प्ले करने का तो it was very normal for them to tell that I'm a Brahmin, I'm a Thakur, I'm a Rajput तो लेकिन अगर आप उसका response में हम लोग का response देखे तो हम लोग ambiguous रहते हैं हम कास्ट पे बात ही नहीं करते हैं है ना हम we try to hide, we try to you know divert the topic तो क्योंकि हमें पता है कि कास्ट जब का question आएगा तो मुझे बताना पुड़ेगा और hierarchy में मेरी caste कहां है ये बहुत clear होता है ये मतलब आपको बच्पन से सबको पता होता है कि अगर कोई ये बोलता है कि मुझे मेरी caste नहीं पता है या मेरी caste कहां है किस hierarchy आपको बच्पन से ही ट्रिल किया जाता है आपके parents, आपके relatives, आपके आस-पास आपको एकदम clear-cut picture रहती है caste hierarchy की ये अदेस्टांड ना कि आपका जो identity formation है आप देख रहे है कैसे आपका identity form हो रहा है society आपको किस नजर से देख रही है आपको तुरन समझ में आता है and then you feel the pressure to perform कि अब आपने एक normal student नहीं रह गया है now you have to prove yourself और ये जो feeling है वो बहुत painful feeling है अभी आपने pressure की बात की लेकिन pressure दो तरीके से काम कर सकता है एक negative impact भी कर सकता है आपको depressed कर सकता है या आपको जहन्जोड सकता है अपनी जादा ताकत लगाने के लिए अपने आपको prove करने के लिए तो आपको क्या लगता है जादातर वो कैसे impact करता है जादातर जो ये impact करता है वो negative करता है negative इसलिए करता है क्योंकि आप अकेले होते हैं ये struggle कर रहे होते हैं और आपका जो आसपास का पूरा जो एजुकेशनल इंस्टूशन का एन्वारमेंट है, वो होस्टाइल होता है. Majority of the teachers are upper caste, majority of the students are not Dalits, and majority of them come from a very different cultural background. तो इसलिए वो बच्चे जो है alienation, alienate हो जाते हैं. उनको लगता है कि उनकी बात सुनने वाला कोई नहीं है, उनकी बात समझने वाला कोई नहीं है. तो ज़्यादा तर जो caste का और रिजर्वेशन का जो ए नेगेटिव इंपेक्ट पड़ता है, वो बच्चों पर बहुत हामफुल रहता है. बहुत बुरा इंपेक्ट पड़ता है, हमारे बहुत सारे स्टुडेंट्स जो है, जो कि टॉप इन्वेस्टीज में हैं, प्रिमेर इंस्टुशन में हैं, दे कमिट सिवसाइड बिकॉस अव तो आपने डॉक्यमेंटरी बनाई तो कही न कहीं से इसकी सोच आई होगी, कही आपने पड़ा होगा, सुना होगा, देखा होगा कि ऐसा होता है, तो वो अपने परिसल्ल एक्स्प्रेइंस से आया या कुछ कहीं बाहर से आया? मेरे खुद के परसनल एक्सपिरेंस से आया, मैंने 12 के बाद मैं यूपी में एंजिनरिंग कॉलेज में मैंने अडमिशन लिया, one of the oldest and very reputed इंजिनरिंग कॉलेज जिसका नाम है हरकोड बटलर टेकनलोजिकल इंसिट्यूट एच्बी आई कानपूर जो की 1925 में बना था अंग्रे जो के समय का और वहां पर जब मैंने अडमिशन लिया तो पहली बार मुझे कास्ट का जो नेकड जो बोलते हैं नेकड रूप मैंने देखा था कि किस तरीके से जब आप जाते हैं मैं आपको मतलब अब आप सोचिए I am the student who has been just selected मैं अपनी सारी फाइल लेके जाता हूं सारे सर्टिफिक हो जाता है उसकी आखों में you can see the hate and that I have experienced first hand कि फिर वो बलता है कि अरे ये कास्टिफिकर ये तो नकली है भागो यहां से तो they will try to humiliate you तो अब कि ये कास्टिफिकर तो बोत पुराना लग रहा है ये कही फरजी है क्या नकली है क्या कहां से चले आते हो तुम लोग तो these are the these are the responses that I have received first hand my own experience during engineering college तो वो जो जो हाँ पे जो administrators बैठे हुए हैं जो आपके सारे documents चेक कर रहे हैं वो बिना comment के आपको नहीं छोड़ेंगे they will not stop you from taking admission but they will make sure that this experience is traumatic for you तो वो रोक इसलिए नहीं सकते क्योंकि उनकी तागत नहीं है शायद रोकने की नहीं रोकने सकते क्योंकि लीगल आपको you have to give admission तागत नहीं है उनकी वो से एक system का वो है बट उनका जो hate है वो quite visible है और वो आपको अपने ये मैंने JNU में भी experience किया है और ये मैंने JNU जो की so called बहुत ही liberal institution है the same experience I had with the administration तो अनू भाई ये सिर्फ system की तरफ से resistance होता है या students में भी कुछ ऐसा दिखा जाता है हाँ उसके बाद फिर यही चीज रप्लिकेट होती है student में जैसे कि अब जैसे कि admission तो हो गया अब admission के बाद हमारे हाँ hostel का list निकलता है तो आपको hostels allot किये जाते हैं अब hostels में ज्यादा तर engineering college में सुरवात में क्या होता है कि वो आपको room partner दे देते हैं पहले सही अब जो room partner है वो सबसे पहले आपकी cast check करता है अब सब कुछ notice board पे है आपकी category की rank आपका सब कुछ notice board पे दिया हुआ तो it's very easy to find out तो क्या notice board पे cast भी लिखी जाती है category लिखी जाती है कि आप किस category से है SC, ST, OBC क्योंकि merit उसी के अधार पे बनती है merit list आपका admission category के अधार पर हुआ है तो जो admission का notice list निकालते है that is category wise तो general category के इतने students है SC के इतने है, ST के इतने है और वो display होता है open अनुपाई में hostel list की बात कर रहा था हाँ, display होता है, पूरा display होता है और दूसरा यह है कि engineering college में उस समय ragging बहुत होती थी अभी तो ragging supreme court का intervention से ragging बहुत कम हो गई है लेकिन हमारे जमाने में 94, 95 में बोत ragging होती थी और ragging में सबसे पहले आपको अपना introduction देता हूँ, एक पूरा सिखाते हैं आपको seniors की कैसे आपको introduction देना, आपको अपना नाम बताना है अपना father का नाम बताना है अपनी rank बतानी है और अपनी category बतानी है तो you have to tell them, you have to tell every professor if some professor asks for your introduction, you have to tell these things right, so you have to tell your category so you are being forced to tell category, otherwise they will beat you up नहीं तो उमारेंगे आपको, आपको harass करेंगे तो वहाँ पर फिर students का role शुरू हो जाता है, seniors का तो अगर आप scheduled caste है तो बाकी लोगों, सबकी ragging तो सबकी होती है ऐसा नहीं है कि upper caste का ragging नहीं होगा लेकिन अगर upper caste को दो जहापड पढ़ेंगे तो आपको आठ पढ़ेंगे आपको humiliation ज़्यादा होगा ragging में, और comments सुनने को मिलेंगे वो ज़्यादा होता है और होता क्या है कि ragging भी caste based होती है बड़ा interesting है कि ragging के लिए जो group seniors बनाते हैं, they are caste based and they target actually target करते है कि कि किसको ज़्यादा rag करना है किसको कम करना है and that is purely dependent on your caste location तो ऐसा नहीं है कि अपकास का ragging नहीं होता उनको भी बहुत हरास करते हैं लेकिन the amount of harassment is different जैसे कि मुझे and the kind of harassment we go through is very very different I will just give you one example मेरा ragging हो रहा था रात में हम लोग मेस में बटे हुएते हैं तो senior साय पकड़ लिया ragging लेने लगे और मेरे को बोला जब introduction दो तो मैंने introduction दिया मेरा caste category सब बताया तो मेरे को बोला गया कि आप Dr. Ambedkar को abuse करो तो I was very shocked actually और मैंने मना किया कि नहीं दूँगा मैं तो थोड़ा सा tension हुआ फिर ultimately I have to give लेकिन जब मैंने दिया तो मुझे अंदर से इतना खराब लगा I felt humiliated मतलब मुझे लगा कि यार मेरे से ही क्यों बोला गया और बाबा साब को ही क्यों तो मैं जब वापस आया तो that was my actually the moment where I started thinking about Dr. Ambedkar कि इनके लिए Dr. Ambedkar इतने important क्यों है कि ये मेरे से गाली दिलवा रहा है और मेरे को उनसे identify क्यों कर रहा है तो वो moment था जहां पर मैं actually I started thinking about Dr. Ambedkar for the first time कि हाँ कुछ तो connection है इसका मतलब और दूसरा जो Engineering College में था experience वो पहला दिन था हमारा और हमारे Physics के प्रोफेसर थे शिर्वास्तव साइज कायस थे साइज सिर्वास्तव जी थे वो तो दाड़ी वाड़ी थे और बड़े भारी प्रोफेसर लगते थे बहुत ग्यानी टाइप के तो वो आए क्लास में और हम 87 लोग का बैस था 87 में हम 7-8 लोग होंगे रिजर्वेशन वाले क्योंकि तब तो रिजर्वेशन भी फुल्फिल नहीं होता था तो अभी रिजर्वेशन थोड़ा फॉलो होता है पहले तो दो सीट भर दिया चार सीट भर दिया बाकी वेकेंट ऐसे पड़ी रहती थी तो हम साज साथ-ाथ लोग थे रिजर्व काटिगरी के SCST मिलाके तो आट-दस रहे होंगे तो वो इंट्रोड़क्शन लेते हैं हमारा हम सब इंट्रोड़क्शन देते हैं उसके बाद वो बड़े स्टाइल से बोलते हैं कि भाई ये जो SCST है वो पढ़ाई ठीक से करे माय वती नंबर नहीं देगी मैं दूँगा अच्छा अब 95 की बात है तो कहीं ने कहीं आपको बताया जाता है बार-बार कि आप असानी से जो आ गए हो अभी यहां कर सफ़र असानी नहीं आए हैं हम भी बहुत महनत करके आए हैं ने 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 एक एक थौट प्रोसेस यह होता है ना कि आप असानी से रिजर्वेशन की वज़ा से आ गए हो तो यह सारे इंसिडेंट्स थे जो मुझे बहुत मेरे को अंदर तक काट रहे थे और उसके बाद फिर इंजिनिंग कॉलेज में बहुत वाइलेंस भी था रैगिंग मैंने बताया रैगिंग में हमारे बच्चों के साथ बहुत वाइलेंस होता था लेकिन एक बहुत इंटरस्टिंग चीज भी देखी मैंने उसी समय जब रैगिंग यह शुरुआत हुई थी तो हमारे कुछ श्रडूल का कि अधर मत जाना यह प्रोफेसर बोट कास्टिस्ट है इसका पेपर मत लेना यह करना यह बुक से पढ़ना तो यह बुक से पढ़ना तो देवर ट्राइंग तो हमारे को अपना केरियर था तो अनुब भाई इसके बाद शायद कहीं न कहीं आपको एक्सपोजर हुआ कि किस तरीके का एक जो डीलिंग है S.E.S.T. और कैटिकरी स्टुडेंट्स के साथ वो कैसी है स्कूल्स और कॉलेजिस में तो शायद महां से आपकी शुरूआत हुई होगी मुहिम पे काम करकर कुछ डॉक्यूमेंटरीज बनाने की हाँ हाँ उसके अलावा क्या था मैं एक और चीज़ मैं बताना चाहूँगा कि मैं एक और चीज़ देख रहा था मेरे सामने वो यह था कि majority of the schedule caste, schedule tribe students जो है वो गहाँ से आए थे first generation literate थे मेरे जैसे schedule caste जो की second generation literate है urban center से आए हैं English medium से आए हैं बहुत कम थे इकका दुका थे हम सिर्फ दो-तीन लोग थे जो लकनव से लखिमपूर से बाकी सब कोई Itawa के गाहों से है, कोई ETA के गाहों से है कोई कानपूर के गाहों से यहां से आए थे first generation literate थे, hindi medium थे उनको ज़्यादा problem थे उनके साथ ज़्यादा misbehave होता था उनके साथ ज़्यादा discrimination होता था और they became the poster boys and girls of reservation कि देखो reservation वाले ऐसे होते है जबकि वो मेरे से ज़्यादा intelligent थे वो मेरे से ज़्यादा number लेकर आये थे लेकिन चुकि वो hindi medium थे और हमारा engineering college पुरा English medium था वो cope up नहीं कर पाते थे अब first semester में मैं आपको बताता हूँ कि चुकि मैं English medium में था मैं सारे में पास हो गया सारे छे subject थे सब में पास हो गया लेकिन मेरे साथ के जो सरुलकाद बच्चे थे जो मेरे से अच्छी rank लेकर आये थे इंटरेंस exam में वो सारे के सारे subject में fail हो रहे थे क्योंकि वो hindi medium थे और कोई भी system ऐसा नहीं था जो उनकी मदद कर सके तो वो अब अब टीचर के लिए बहुत आसान होता है तुमको English नहीं आती तुम क्यों आये हो यहां पे फिर क्या ज़रूरत थी इंजिनियर बनने की रिजर्वेशन लेकर चले आते हो तो राधर देन अंडर्स्टाइड़निंग आट तो यहां बहुत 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 कि आप इंग्लिच नहीं बोल सकते तो आप जादा समझदार नहीं होंगे आप जादा नहीं आता होगा बिलकुल बिलकुल और यह एक्चुली कास्ट डिस्क्रिमिनेशन है क्योंकि हम एज्यूम करते हैं कि यह लोवर कास्ट होगा या लोवर क्लास है तो इसलिए इसको इंग्लिच नहीं आती है यह इंटेलिजन नहीं है तो कास्ट और लैंग्वज का जो है वो मेकसब हो जाता है पुरा तो अनुब भाई यह तो रहा कि आपका एक एकस्पोजर हुआ एक किस तरीके का माहौल है एक एडुकेशन सिस्टम में फिर आपने कोई डॉक्यूमेंटरीज बनाई फिर उसके बाद मैं अपनी एक अकैडमी चलाऊँगा वहां तक कैसे पहुँचे ऐसी और कहानियां देखने के लिए हमारे चैनल को सबस्क्राइब करना मत भूलेगा नमस्कार